नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। दोस्तों, Viswanathan Anand जी के लिए एक ही बात निकलती है बार बार कि आनंद जी एक ही दिल है, कितनी बार जीतोगे आप, कब तक जीतते रहोगे आप। इस उम्र के इस पड़ाव में भी मैं बोलूँ कि मतलब चौवन साल के आनंद जी इस साल हो जाएंगे अगले एक महीने के बाद, पर जिस स्तर का वो शतरंज खेलते हैं और जैसे खेलते हैं, आज भी वो आप देखिए कि कैसे बड़े बड़े खिलाड़ियों को चित कर देते हैं। ताज़ा उदाहरण, अभी फ़िलहाल टूर्नामेंट चल खेला जा रहा है, Lavitov Chess फेस्टिवल खेला जाता है, चेस वीक के नाम से खेला जाता है। इसमें फ़िलहाल आनंद जी के अलावा Aronian, Dubov, Gelfand, Nepomniachtchi, Svidler, Kramnik, Grischuk, Mamedyarov और Wesley So, ये सारे लोग जो है वो खेल रहे हैं राउंड डबल राउंड रॉबिन के टूर्नामेंट, मतलब कि अट्ठारह राउंड खेलेंगे रैपिड के आनंद जी कुल मिलाकर के इस टूर्नामेंट में। फिलहाल चार राउंड के बाद जो स्थिति है उसमें वो संयुक्त बढ़त पर बने हुए हैं जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ, और भी मुकाबले हो जाएंगे। उन्होंने इससे पहले जो है शुरुआत जो की है जबर ज़बरदस्त अंदाज में की है, नेपोमिन्सी को हराया और Wesley So को हराया हुआ है और दो मुकाबले उन्होंने ड्रॉ खेले हैं चार राउंड में। तो खैर अभी और मुकाबले जो है वो चल रहे हैं। जो मैच मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ये है Wesley So से उन्होंने खेला है। तो मैं दिखाता हूँ, सफ़ेद मोहरों से आनंद जी खेल रहे थे, अब से थोड़ी देर पहले ये मैच हुआ है। ई फोर, ई सिक्स, यहाँ पर फ्रेंच खेला यहाँ पर Wesley So ने, आनंद जी खेलते हैं डी फोर, आनंद जी सफ़ेद मोहरों से थे। D five, so knight C three line, ये आनंद जी काफ़ी पसंद करते हैं। नाइट एफ सिक्स, तो ई फाइव, आप आगे बढ़ते हैं, स्पेस गेन करते हैं, नाइट पीछे जाता है, आप एफ फोर से और स्पेस लेते हैं, ये नॉर्मल लाइन है। ब्लैक सी फाइव करता है, आपके उसी सेंटर को चैलेंज करता है और क्वीन साइड से स्पेस लेने की कोशिश। वाइट बोलता है कोई बात नहीं, हम डेवलपमेंट कंटिन्यू रखेंगे। आनंद जी ने नाइट एफ थ्री खेला, नाइट सी सिक्स आया यहाँ पे Wesley So और अटैक किया डी फोर के पॉन के ऊपर। आनंद जी ने एक और सपोर्ट इंक्रीज कर दिया बिशप ई थ्री खेल के। बिशप ई सेवन, उन्होंने बोला चलो डेवलपमेंट कंप्लीट करते हैं, कैसलिंग वेसलिंग करेंगे। आनंद जी ने क्वीन डी टू किया और इंटेंशन दे दिया कि अगर आपने कैसल किया तो मैं लॉन्ग कैसल भी कर सकता हूँ। Wesley So बोलते कोई डर नहीं लगता अपने को, उन्होंने ये सिक्स किया। आनंद जी ने डी इंटू सी फाइव मारा यहाँ पर। रीजन ये है कि अपोनेंट से डी फोर पे एक्सचेंज करेगा, उससे बेहतर है कि हम सी फाइव पे एक्सचेंज कर देते हैं और अपने पीसेस के लिए स्पेस रखते हैं। नाइट सी फाइव, यहाँ पर आनंद जी ने ए थ्री किया, Wesley So ने लॉन्ग कैसल शॉर्ट कैसल किया और आनंद जी ने यहाँ पे मूव खेला क्वीन एफ टू। ये इंटरेस्टिंग लाइन होती है, यहाँ पे आप बिशप और क्वीन की बैटरी से इस नाइट पर दबाव डालते हैं। बी सिक्स किया यहाँ पर Wesley So ने, तो आनंद जी ने यहाँ पर लॉन्ग कैसल कर लिया। Wesley So ने क्वीन सी सेवन खेला और यहाँ पर जो लाइन है वो है किंग बी वन खेला जाता है, नाइट डी फोर खेला जाता है, इस नाइट को डी फोर पर रिप्लेस किया जाता है, किंग बी वन खेला जाता है। बट आनंद जी ने यहाँ पे बिशप डी थ्री खेला जो कि नॉवेल्टी ही है, मतलब इससे पहले कभी खेला नहीं गया। Wesley So ने कंटिन्यू किया, उन्होंने बिशप मारने की कोई जल्दबाजी नहीं दिखाई क्योंकि उससे रुक इंप्रूव होता है।
उन्होंने यहाँ पे बिशप बी सेवन, आनंद जी खेलते हैं क्वीन जी थ्री। तो अब Wesley So जो है वो यहाँ पर खेलते हैं एफ फाइव और आनंद जो है पहले तो वो किंग बी वन खेलते हैं, वेस्ली बी फाइव करके क्वीन साइड से अटैक कर रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि ब्लैक का अटैक ज़्यादा तेज आ रहा है वाइट के बनिस्बत। तो यहाँ पर सबसे पहले तो जो है ये क्या करते हैं, पहले तो इसको एक्सचेंज कर देते हैं। ये नाइट को क्यों मारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो जो बिशप है आनंद जी का, जो कि बंद बिशप दिख रहा है अभी, वो फ्यूचर में उसमें कैसे पावर बैटरी जनरेट होने वाला है वो आपको दिखेगा। बिशप सी फाइव, अब उन्होंने खेला क्वीन एच थ्री। अब क्वीन एच थ्री का बेसिकली जो आइडिया वो ये है कि ऐसा दिख रहा है कि नाइट जी फाइव आ रहा है, मेट लग रही। तो जैसा कि कई बार होता है कि आप प्रोफिलैक्सिस ले लेते हैं, Wesley So ने भी प्रोफिलैक्सिस ले लिया, उन्होंने जी सिक्स कर दिया कि भाई अगर आप नाइट जी फाइव वगैरह आते हो तो मेरे क्वीन से ऑलरेडी मेरा सेवन्थ रैंक जो है वो सेफ हो चुका है। और आनंद जी ने यहाँ पे खेला जी फोर, Wesley So ने बी फोर खेल दिया। देखने में लग रहा है कि आनंद जी का नाइट मर रहा है, लेकिन आनंद जी यहाँ पर ब्रिलियंसी खेल गए। आनंद जी ने बोला नाइट नहीं बचाएंगे भाई, जी इंटू एफ फाइव मारेंगे। Wesley So यहाँ पर फंस चुके थे, अब वो चाहे किसी भी पॉन से मारेंगे उनका नुकसान जो है वो तय था। यहाँ पर अगर वो इस पॉन से मारते तो ये आनंद जी के पास चाल थी ऑलरेडी, सेक्रीफाइस कर देंगे वो एक रुक एक्सचेंज, और इस फाइल पर रुक आने के बाद पोजीशन जो है वो काफ़ी ख़राब हो जाएगी। और उसके बाद ये नाइट जो है, और अगर यहाँ पर एक्सचेंज होता है, मतलब इवन यहाँ पर एक थ्रेट था, even knight into D five जैसे चाल भी आ रहे थे, बिशप इंटू एफ फाइव जैसे चाल भी आ रहे थे। तो यहाँ पे उन्होंने बिशप सी थ्री मारा Wesley So ने। अब आनंद जी मारते हैं एफ जी सिक्स, मतलब अपना नाइट उन्होंने जो है यहाँ पर सेक्रीफाइस कर दिया Viswanathan Anand जी ने। रुक ए एट खेला यहाँ पर, उनको लगा कि ई सिक्स जो है वो वीक हो रहा है उसको बचा लिया जाए, लेकिन Viswanathan Anand जी जो है वो अलग लेवल पर चेस खेल रहे थे। पहले तो लाए वो रुक एच जी वन, मतलब उन्होंने बोला एक, एक तो पहले एक नाइट सेक्रीफाइस दे दिया, अब बोले एक्सचेंज भी ले लो आप, एक्सचेंज भी ले लिया Wesley So ने, bishop G one, rook G one, rook into F four, pawn भी मार लिया। लेकिन Viswanathan Anand कहाँ पर रुकने वाले थे। आनंद जी की जो अगली चाल थी वो Wesley So ने देखी ही नहीं। ऐसे ही थोड़ी पांच बार के वर्ल्ड चैंपियन है। ढूंढी मिली आप लोग को, queen into E six check. Problem क्या है, आप रुक इंटू ई सिक्स मारेंगे तो जी एच सेवन आ रहा है, डबल चेक आ रहा है, किंग हटेगा, क्वीन तैयार, और उसके बाद मेट रुकेगी ही नहीं। किंग एफ एट भागे, वो मारा नहीं उन्होंने, तो आप जी एच सेवन अभी भी आ गया, अभी भी आप मारोगे तो क्वीन बन रहा है। इन्होंने क्वीन इंटू एच सेवन मारा, सॉरी यहाँ पे sorry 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 G H seven के बाद ही रिजाइन कर दिया यहाँ पे, क्योंकि अगर क्वीन एच सेवन मारेंगे भी तो आफ्टर क्वीन डी सिक्स और आप क्वीन ई सेवन आपको लगेगा आ रहे हो, आफ्टर क्वीन एच सिक्स और किंग हटना पड़ेगा, एंड then ये मैच ओवर है, मतलब मैच खत्म हो जाता। तो क्या ही शानदार शतरंज खेला है, आक्रामक शतरंज खेला है आनंद जी ने, बिशप डी थ्री नॉवेल्टी, और उसके बाद ये टाइमली वो नाइट से बिशप को मारना वो बहुत इंपॉर्टेंट था। उसके बाद एच थ्री हट के जी फोर की तैयारी, फिर ये नाइट सेक्रीफाइस कर देना, उसके बाद ये एक्सचेंज सेक्रीफाइस कर देना, और फिर क्वीन सेक्रीफाइस ऑफर करना।
ब्रिलियंसी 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 थी इस मैच में। ज़बरदस्त मैच Viswanathan Anand जी का और फिलहाल वो इस टूर्नामेंट में लीड कर रहे हैं। देखते हैं आगे आगे कैसा ये टूर्नामेंट जो है वो जाता है। आ, हमारे चेस बेस इंडिया से sagar shah जी और अमृता मोकल जी भी कल जो है वो वहाँ पर पहुँच जाएंगे नीदरलैंड में, जहाँ पर ये मैच चल रहा है। तो वहाँ से और अपडेट जो है वो आप लोगों तक जो है वो शायद हमें देखने के लिए मिलेगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India. Chess base India के लिए मैं niklesh jain. जय हिंद दोस्तों।